जीवन मंत्रा में आपका स्वागत है। पूल सफेद रंग तथा लाल रंग की मंजरियों में होते हैं। पूलों का छालों पर लेब करना चाहिए। तीन दिन की सेवन से ही मूँ के छाले ठीक हो जाएंगे। नमर दो खांसी और गैस में ये बहुत कारगर होते हैं। क्रमी और पांडव रोग होने के बाद चित्रक के फूलों का तीन माशे चून गाए के ताजा दूद के साथ रोगी को सुबह शाम इस्तमाल कराना चाहिए। 20 दिन के इस्तिमाल में ही क्रमी और पांडव रोग से छुटकारा मिल जाएगा। 40 दिन के प्रयोग के बाद तो ये रोग बिलकुल ही खत्म हो जाएगा। दर्द और बवासीर अगर किसी को है तो उनके लिए भी चितरक के ताजा फूलों का लेप सुबह शाम दर्द वाली जगे पर और बवासीर के मसों पर करना चाहिए। दस दिन के प्रयोग से ही बवासीर के मस से जड़ कर साफ हो जाएंगे और दर्द से मुक्ती मिल जाएगी। तो दोस्तो ये चितरक के फूल आप ला सकते हैं ये आपको सूखे रूप में भी मिल सकते हैं आप कहीं से ऐरवेद की दुपान से ये ला सकते हैं या पंसारी से ये ला सकते हैं और अपने वैद्ध से सला लेना बिलकुल ना भूलें। जीवन मंतरा जीवन की एक ऐसी पदती है, जिसमें आप निरोग बनते हैं, स्वस्त रहते हैं और आप लंबा जीवन जीते हैं जीवन मंतरा में आज इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए विशे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार